हलो, आपका हमारे चैनल डॉक्टर पुनीत थवन में बहुत बहुत स्वागत है आगे बढ़ने से पहले आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें जिससे आप हमारी हर लेटिस्ट अपडेट पास सकें नमस्कार में बाइनिका गुप्टा आपका स्वागत करती हूँ करमा आयरवेदा के यूट्यूब चैनल पर जहां आप किड्नी से रिलेटिट सारी विडियोज इसली पास सकते हैं आज हम आपको बताएंगे ऐसे टिप्स के बारे में जो किड्नी फेलियर को रोपने में आपकी हेल्प करेंगे पर पहले में आपको बताती हूँ कि किड्नी फेलियर को रोपना क्यों ज़रूरी है जैसे कि आप लोग जानते हैं कि किड्नी हमारी बॉडी का एक important part है जो कि हमारी बॉडी में से वेस मटीरियल को चान कर बॉडी से बहार निकाल देती है अगर हमारी किड्नी खराब हो जाए तो हमारा जीवन ही खत्रे में पढ़ जाता है इसलिए आज हम आपको कुछ ऐसे tips बताएंगे जिससे आप किड्नी failure होने से रोख सकते हैं पहला point है आप एक healthy food diet लें क्योंकि एक healthy food diet लेने से आप कई बिमानियों के खत्रों से बच सकते हैं इसको जानने के लिए आप अपने dietitian को consult करें आप ऐसे ही food product का सेवन करें जो कि low fat हो जिससे आपका वजन नियंतृत रहे और ये ध्यान रहे कि आपके भूजन में सीमित मात्रा में ही sodium और sugar हो क्योंकि इससे आप diabetes और high blood pressure के खत्रे से बचे रहेंगे किड्नी के खराब होने के मुख्य कारण high blood pressure और diabetes की बिमारी माना जाता है food label पढ़ना और समझना सीखें क्योंकि कई can't food में नमक और sugar का use किया जाता है दूसरा है daily exercise करें exercise करना क्यों जरूरी होता है ये सवाल अक्सर लोगों के जहन में उठता है इसका जवाब है कि ये आपके weight को control अखने में help करता है यही नहीं अगर आप regular exercise करते हो तो ये आपको diabetes, दिल की बिमारी और kidney की बिमारियों के साथ चात अन्य मिबारियों से भी बचाता है साथ ही ये आपके blood pressure और cholesterol को भी नियंतरत रखता है इसलिए अगर आप exercise नहीं करते हैं तो जल्गी exercise शुरू कर दे कई लोगों को यही उलजन रहती है कि वो काफी बिजी रहते हैं जिसकी वज़े से वो exercise नहीं कर पाते तो उन्हें क्या करना चाहिए तो उन लोगों को मैं यही सला दूँगी कि वो अपने डेली कामों के साथ exercise भी कर सकते हैं जैसे कि टीवी देखते हुए exercise करें आज stretching कर सकते हैं या exercise machine जैसे still bicycle और treadmill का use कर सकते हैं आप अपने घर के कामों के साथ भी exercise कर सकते हैं जैसे कि आप दुकान पर पैदल जा सकते हैं बगीचे के काम कर सकते हैं और बच्चों के साथ खेल सकते हैं आप ओफिस जाते समय भी एक्सरसाइज कर सकते हैं जैसे कि आप अपनी कार को थोड़ी दूर पाक करें और ओफिस तक पैदल चल कर जाएं साथ ही अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का इस्तमाल कर रहे हैं तो आप अपने ओफिस से एक स्टॉप पहले ही उतर जाएं और ओफिस तक पैदल चल कर जाएं आप लिफ्ट की जगा सीरियों का इस्तमाल भी कर सकते हैं तीसरा है शराब के सेवन से बचे क्योंकि ये किड्नी के फिल्टर करने की क्यापसिटी को कम करती है जिससे किड्नी ब्लड से वेस्ट मटीरियल ठीक तरीके से चान नहीं पाती और किड्नी के खराब होने का खत्रा भी बढ़ जाता है बहुत अधिक शराब का सेवन करने से आपकी blood pressure पर भी impact गलता है इसलिए जो लोग जादा शराब पीते हैं उन्हें high blood pressure के chances भी ज्यादा रहते हैं यही नहीं यह आपके liver को भी खराब कर सकती है इसलिए अगर आप अपनी kidney को healthy रखना चाहते हैं तो आजशी शराब पीना छोड़ दे चौथा है फूड में नमक का use कम करें क्योंकि नमक आपके blood pressure को बढ़ा सकता है यही नहीं आपकी kidney को खराब भी कर सकता है इसके लिए जरूरी है आप नमक का use कम कर दें इसके लिए canned food product के सेवन को कम करें ताजे फल और सबजियां खाएं क्योंकि इसमें sodium की मात्रा कम होती है यही नहीं आप food product के label जरूर चेक करें और frozen meal को मना करें इसके बजाए आप healthy food और ताजे food product का ही सेवन करें पांचवा है label check करना जो की बेहद ही जरूरी है कुछ kidney के patient बिना label check किये ही frozen meal और canned food product खरीद लेते हैं और बिना doctor की सला के उसका सेवन भी कर लेते हैं जिसकी वज़े से उनकी kidney खराब हो जाती है लेकिन कई लोग यह नहीं जानते कि उन्हें label check करके ही food लेना चाहिए इसके लिए आप इस बात का ध्यान रखें कि किसी food product में कितनी मातरा में sodium, phosphorus, potassium, fiber और carbohydrate है क्योंकि यह आपकी kidney पर ही नहीं बलकि आपकी body पर भी impact डालता है अब हम आपको बताएंगे कि label check करते समेख आपको इन minerals की कितनी मातरा का ध्यान रखना चाहिए आपके food में total fat 20% से कम होना चाहिए saturated fat 10% से कम होना चाहिए cholesterol 7% से कम होना चाहिए fiber 10% या उससे जादा होना चाहिए sodium 6-10% या उससे कम होना चाहिए potassium अगर है तो 6% से कम होना चाहिए ऐसी ही अगर phosphorus है तो वो 5-15% के बीच में ही होना चाहिए अब आखरी है कि smoking करना छोड़ दें क्यूंकि ये आपके blood pressure को बढ़ा सकती है और अगर आप kidney patient है तो ये आपकी kidney की बिमारी को और भी बिगार सकती है यही नहीं ये आपकी kidney की बिमारी में यूज होने वाली दवाईयों पर भी impact करती है जो कि आपकी kidney की बिमारी को और बढ़ा देगी इसलिए smoking ना करें तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको उन tips के बारे में बताया जो आपकी kidney को fail होने से बचा सकती है अगर आपको हमारी वीडियो यूसफुल लगी हो तो इसे like और share करना ना भूले अगर आपने हमारे चानल को अभी तक subscribe नहीं किया है तो सबसे पहले इसे subscribe कर ले और bell icon को press कर ले ताकि हमारी नई वीडियो आते ही आपको notification मिल जाया अगर आपको kidney से related और भी कोई problem है या और भी कोई जानकारी चाहिए तो आप नीचे दिये गई contact numbers पर contact कर सकते हैं या आपको description पर दी गई details पर भी जा सकते हैं अगर आपको इसके अलावा कोई query है तो आप नीचे comment box में लिख सकते हैं ताकि उस पर हम अगली बार से वीडियो बना सकें थांक्स पर वाज़िंग दिस वीडियो और ऐसे ही बने रहे कर्मा आयुरवेदा के साथ अगर आप भी kidney dialysis पर हैं और बचना चाहते हैं इस painful procedure से तो आप भी डॉक्टर पुनी धवन से संपर कर सकते हैं हमारा पता है हमारे फोन नंबर से 098-7171-2050 हमारी email id है अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.karmaayurveda.com पर लॉग आन भी कर सकते हैं